योगा दिवस जैसे अभी अभी ही गया है क्योंकि योगा के प्रति जो उमंग और उस्था का माहोल बना है पुरा विश्व एक योगा कम्यूनिटी के रूप में परिवर्तित हो गया है पूरी धर्ति माता जैसे योगा के लिए एक प्लेट्फॉर्म बन गई है और व्यक्ति की समस्टी तक की यात्रा का एक आधार बन गई है अब लोग योगा को सिरफ आरोग्य नहीं एक वेलनेस के लिए महत्वपूर्ण जीवन का अंग मानने लगे है आज जब हम दूसरे आंतराष्टिय योगा पर्व को मनाने जा रहे हैं तब मेरी विश्व फर के योगा प्रेमियों को बहुत बहुत शुब कावना है और मुझे विश्वास है कि पूरा विश्व इस योगा अंदोलन के साथ जुड़ता चला जाएगा वेलनेस की और आगे बढ़ता चला जाएगा और व्यक्ति और समस्ति का योग मिलन सुनिस्षित हो जाएगा योग केवल व्यायाम नहीं है योग एक तनाव ग्रस्त व्यक्ति का तनाव वापस लेता है दूर करके उसे तनाव रहित बनाता है योग अशान्त मन को शान्त करता है इसलिए आएए हम सब योग को अपनाएं अपना मन भी शान्त करें और विश्व शान्ति के मार्ग पर आगे बढ़ें योग भारत की सांस्कृति विरासत है आज योग पुरे विश्यों में फैल रहा है और इसके विश्तार के पीछे अनेक योग गुरूं का योगदान रहा है योग के द्वारा पूरे विश्यों में लोग आरोग्य वर्दर और रोग निदान का लाब उठा रहे है विश्यों योग दिवस के सफल आयोजन है तू मेरी शुबकाम नाएं माननी वड़ा प्रदान श्री नरिंद्र मोधिये अयुश मंत्राले भान सरकानी आगेवानीमा राजपत नवितिल्लीमा योजायल योग प्रदाशन नो नेत्रुत्व करियो समस्त विश्वे पूरा उच्साथी एकवीस में जून बेजार पंदर ना आंतर राश्रिय योग दिवस तरीके उचवयो आयादगार प्रसंगे बे गिनी स्वर्ड रेकोर्ड बन्या 35,985 सहभागियों साथे योग नू सौथी मोटू सत्र अने योग ना एकट सत्रमा विश्वना सौथी वदू 84 देशों ना नागरीकों नी सहभागिता बनी समस्त विश्वना करोडों लोकोई पूरा जोश अने उच्साथी पहलो योग दिन मरीने उज्वेव योग मुल्वूत रिते आध्यात्मेक शिस्त छे जे खास्तो अने शुद्ध विज्ञान पर आधारी छे जिस्वस्त जीवन माटे नी एक कला अने विज्ञान छे योग शब्दनी उद्पती संस्कृत ना शब्टा यूग दि थाई छे जेनों अर्थ छे जोडावूं के संगठित थाबो योगीक लेखोना आधारे योगनों अभ्यास व्यक्तिगत चेतनाने साल्व त्रीक चेतना साते एक रूप थाव माटे अग्रेसर करे छे जेथी मन अने शरीर तेमज मानवी अने निसर्ग वच्छे बदू सारू सम्तुलन चरवाई योगना विज्णान नी उत्पत्ती हजारों वर्षों पहला धर्म अने आस्थाना पहल मेला सिद्धान्तों ना उत्पत्ती पर पहला थाई यती योगिक लेखोना आधारे शीव जे पहला आदियोगिय था तेमने पोतानों उन्डु ग्ञान पोताना साथ शिश्यो प्रसित्य सप्तर्श्यो अथवा साथ विगद्वान मुनियोंने पुँचार्यो योगनों अभ्यास पुर्वा वैदिक योग्थी थतो रहयो छे वन महर्श्री पतन जली जियो आधोनिक योगना जनक गनाई छे तेओ पहना व्यक्तियता के जेमने पोताना योग सुत्रो ना आधारे ए समयना अभ्यास होनू व्यवस्तित संकलन करीने नियमोन रूप आप्यो पची अनेक योग्गुरुवे आ विदियाना जतनने विकास मा प्रदान आप्यो अने आ अद्भूत अप्यास ने फेलावे हालमा योगनी गणिविद्या शाखाओ छे जेमां ग्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग, पतंजल योग, हठ योग, कुंडलीनी योग, ध्यान योग, मंत्र योग, लै योग, जैन योग, बहुद योग वगेरे सामिल छे तरेक शाखानी पोतानी पततियो अने अभ्यास छे जे योग ना मुख्यतिये अने हेतु तरफ आपनू मार्ग दशन करे छे मुख्यत वे जेमा अभ्यास थतो तो एवी अमूक योग साथ नाव छे यम, नियम, आशन, प्राणायाम, प्रत्यहार, धारणा, द्यान, समाधि, बंद, मुद्रा, शटकर्म, युक्ताहार, मंत्रजब, तथा युक्त कर्मा योग नो अभ्यास करना राए, योग अभ्यास करती वक्ते अई जनावाई रहल केटला मार्ग दर्शक सिद्दान अनुसर्वा जुए अभ्यास पूरुवे, योग अभ्यास शान्ती अने आनन्ना वातावरन मा शरीर अने मगदनी शान्त अवस्थामा करवो जुए ये खाली पेटे अथ्वा हल्वो खोराक लईने करवो जुए, जो तमने अशक्ती लागे तुँ नवशे का पाणी मा मध मेवीने पिवू शारीरिक प्रवरुती सैलाई थी थाए, थे माटे हल्वा अने आराम प्रत सुत्राव कपड़ाने प्राधाने आपो कोई जुनो रोग, दरद के कोई रदय सबंदी तकलिफ होए, तो योगा अभ्यास करता पहला कोई डॉक्टर के योग चिकित सकनी सला अचुक लेशो अभ्यास दर्म्यान, अभ्यास अत्रों नी शर्वात प्रातना किस तूती थी करवी? कानर के तेनाथी मानसिक शांती मा मदल रूप थाई छे योग अभ्यास, दीमे दीमे तान मुक्टर है, शरीर औने स्वास ने चेतन अवस्थामा राकीने करवामा आवे छे श्वास रोकी राको नहीं, सिवाए के आम करवाने सुच ना होए शरीर ने तंग अवस्थामा के आजको लागे एम राको नहीं अभ्यास पोतानी क्षमता प्रमानेज करवा सत्रना अन्ते मौन राकों अथ्वां शांती पाठ करवो अभ्यास प्रने 20-30 मिनिक ठाए ते पची जमवो के नावो ठीक रहे शे योगनी दुन्यामा आपनू स्वागत छे गिनान अनेरा विश्वमा आपनू स्वागत छे जेवो प्रस्तोत अने लाभ प्रद एह जारा वर्ष पहला हाता एमा आजे पान छे कि जमवो पहला हाता एमा आपनू स्वागत लगक टूस्वाद इन कर दो एक लो इनापन आपनू स्वागत देवा स्वागत लगक रही जमवरा व्रद एहाता एम इना मान है ऐ हो अओ संग चात्वां संग दद्वं संग चात्वां संग दद्वं संभु मनां सी जानताँ संभु मनां सी जानताँ देवा भागं यता पूर्वे संजाना ना उपासते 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 योगनी दुन्यामा आपनू स्वाकत छे। आओ हमें आपने योग साधनानों अभ्यास चलन क्रियाओ इलेके शेतिलता अभ्यासोथी करिये। जे शरीरमा सुक्ष्मरूपे लोहिना प्रवाने वधारे छे। डोकनी कसरत, डोकने आगल औने पांचल नमावी, सावद मुद्रामा रहो। बनने पग अराम दायक लिते फिलवी ने जितला दूर फिलावी शकाय औने बनने हाथ कमरू पर मुको। श्वास काटो औने माताने दिमे दिमे आगल तरफ नमाओ, औने हर पचीने चातीनी तरफ अडाडवानो प्रहत्न करो। श्वास खेंचो औने माताने इटलू पांचल लई जाओ, जासोदे आराम थी जतु रहे। पची श्वास लेता लेता मातू पांचल थी आगल लाओ, डूकनी डाबी औने जमनी बाजू नमावी, श्वास काटो औने माताने दिमे दिमे जमनी बाजू नमाओ, काने बनने टलू कब्बानी नजिक लई जाओ, श्वास खेंचो औने मातू सामाने स्थितिमा लई आओ श्वास काटो औने माथाने डाबी बाजू नमाओ श्वास खेंचो औने माथू फरीथी सामाने स्थितीमा लेयाओ डोकने जमनी औने डाबी बाजू फेरवी श्वास काटो औने माथू आराम थी जमनी बाजू एकलू फेरवो के हरपची खवानी सितिलीटी मां आवी जाई श्वासखेंचो अने मातु पाचु सामान्य स्थिती मां ले आओ श्वासखाटो अने मातु डाबी बाजु फेरवो श्वासखेंचो अने मातु फरीती सामान्य स्थिती मां ले आओ डोग फेरवी माथु आगर नमावी हर पची छाती ने अडारवानो प्रयत न करो श्वास खेंचो औने माथु गडियारना काटाने दिशामा फेरवो माथी नीचु जतोओ त्यारे श्वास काटो माथु गडियारनी काटानी उन्धी दिशामा फेरवो डोक नी चारे बाजू खेंच, डोक ना सांधा अने सनायू दीला पाडवानी अने डोक तान दूर तरवानी अनुपती थत्तियों एम करो। डोक मा दुखाव अने स्पॉंडिलाइटिस होए इवा लोकोई आ कस्रत आराम्थी करवी। सकंद संचालन बंने पग बेगा करो। पग थी माता सुधी ना भाग ने टट्टार राखो। हात पढ़के राखो। श्वास लेता लेता पढ़के थी बंने हात पूताना माथा थी उपर उठाओ। हतीर यो उपरने दिशामां रेवी चोईए। श्वास काटता काटता बन्ने हाथ मूर स्थिति मां पाचा लावो। हाथ उपर करती वक्ते ए वाथ नुँ ध्यान राखो के माथाने अडे नहीं। ए जरीते हाथ नीचे लावती वक्ते ध्यान राखो के ए जांगों ने अडे नहीं। आंग्लियों परोवी ने हतेलियों पूरे पूरी खोली नाखो। स्कंद चक्रा टटार उबारा हो। डाबा हातनी आंग्लियों ने डाबा खबाबर मूखो। एज रिते जमना हातनी आंग्लियों जमना खबाबर बन्ने कोणियोंने चक्रा कार फेरवो। आगरनी तरब फेरवता कोणियोंने छातीनी सामेना बागमा अड कारवानों प्रहतन करो। अने जारे कोणियोंने फेरवो, त्यारे काननी नजीक पन लई जवानों प्रहत्न करो। एज रिते हाथोने उन्दी दिशामा खेचीने फेरवो। अने आधरम्यान हाथ शरीरने अड़के एवो प्रहत्न करो। आकरिया जमने थी डाबे, एटले गडियाना काटानी दिशामा पांच वार करो। आकरिया वारम्वार करतारे वाथी हारका, स्नायू औने कब्भानी तंतरी खाओ स्वस्त रहे छे। आ अभ्यास डोकना मनकाना सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस लोगने मटारवामा मदद करे छे। दडने फेरवू, पाग एक मेक्ती बे पुटना अंतरे राखो। बने हाथ ए रीते च्छाती समा उठाओ कि बनने हथेलियो एक मेक्नी सामे होए। श्वास काटो, श्रीने जमनी बाजू एकलू फेरवो कि डाबी हथेलियो जमना खबाने अरकी जाए। श्वास लेता रहे न didमे अरकीहाई। श्वास लेता रहेने जमना खबाने अरकीहाई। श्वास लेता रहीने मूर स्थिती मां आओ, फरिथी करो, श्वास लेता लेता दीमे दीमे करो मलका के डिस्क नी तकलिफ होए तो अने मासिक चक्र दर्म्यान आकसरत करवी नहीं उभी मुद्रा मां विश्यराम लो गुटन चलावा श्वास खेंचो हाथ खब्बा सुधी उठाव श्वास काटो गुटन वालो अने शरी ने शुन्यनी मुद्रामा नीची लाओ श्वास लो अने शरी ने टटार करो, फरिथी बीवार करो आकसरत थी गुटन अने थापाना सांधा मजबुथाई छे एक क्यूट आर्थ्राइटीस नी तकलिफ होए तो आकसरत छोड़ी तो हाथ नीचे लावती वक्ते श्वास काटो आओ, हवे योगासन तरफ वरिये तारासन, तार एक जारुनो नाम छे बनने परग मच्चे बे इंच नू अंतर राखो अंगलियों परस पर भेरवी ने कांडा बहार नी तरफ वालो श्वास खेंचो औने हाथ उपर करीने खब्बानी सीती लीटी मा ले याओ एडियों जमीनी उपर उठाओ अने अंगुठाओ पर सम्तुलन जारवो आस्तितीमा दस्ती पंदर सेकंड सुधी रहो आ आसन शरीने मजबूत करे छे करोड रज्जोती जोडायली तंत्रीकावनु संकुलन ठीक करवामा मदत करे छे अने कोटी मुद्राओ सुधारे छे श्वास काडओ एडियो नीचे लाओ परोविली आंग्रियोंने खोलो बन्ने हाथ धड़िनी परखे लाओ अने उबाथ हवानी मुद्राओ मां पाचा फरो ब्रुक्षासन ब्रुक्षनों अर्थचे जार बन्ने पगवच्चे बे इंचनों अंतर राखी ने उभाले जाओ आँखो सामेना कोई एक पोईंट उपर ध्यान परवो श्वास काडओ जम्नों पगवाई तेने डाबी जांगनी वच्चे मुखो अभ्यास करता समय एडियो मुलादार ने अड़केली होवी जोईए श्वास खेंचो बन्ने हाथ उपनी तरफ ले जाओ अने हत्रय योने परोविदो आस्थितिमा दस्थी पंदर सेकंड सुधी रहो सामान्या श्वसन चालू राखो अनाथी तंत्रिकाव अने स्नायू वच्चे नो मेर सुधरे छे आर्थ्राहिरीस अने जाडा पनो होई तो आसान करवून नहीं श्वास काढ़ो हाथ अने जमना पग ने नीचे लाओ आ आसन फरीधी करो डाबो पगवारीने जमनी जांगनी वच्चे मुको श्वास केचो बनने हाथ उपनी तरफ ले जाओ अने हथे योने परोवी दो पाद हस्तासन पादनो अर्थ छे पग अने हस्तनो अर्थ छे हाथ दीमे दीमे श्वास खेचो अने हाथ उपर उठाओ शरीरने कमरना भागती उपर खेचो श्वास काडो अने आकी हथेली जमीने अडवा मांडे त्या सुदी आगरनी तरफ नमतारा हो आ छेली अवस्था दस थी 30 सेकंड सुदी जावी राखो जे लोखोने पीट अकडाई जवानी तकलिफ होए तिमने पोतानी क्षमता प्रमाने नमबू अवे श्वासने खेचो दिमे दिमे टट्टा स्थितिमाओ अने हाथ माथानी उपर लई जाईने खेचो श्वास काडो अने दिमे दिमे आप्रक्रियाओ विप्रित क्रमा करता करता शर्वातनी अवस्थामाओ विशरावन लो अर्द चक्रासन पीठने कमर्नों टेको आपो श्वास काड़ो, माथु पाचर नमाओ लुक नास नायोने खेचो तथा करोड रजुना नीचेना बाक्ती पाचर नी तरफ नमो समान्य श्वास लेता लेता विश्राम लो आ अवस्थामा दस्ती 30 सेकंड सुधी रहो अर्ध चक्रासान करोड रजुने लवचिक बनावे छे अने मनकानी तंत्रिया कौने मजबूती आपे छे इश्वास लेवानी क्षमता सुधारे छे श्वास केचो दीमे दीमे मोल स्तेतीमा आवी विश्राम लो हाई बीपीना दर्दियोय साव चेतित नमवो त्रिकोन आसन त्रिकोन एटले त्रिभूच पग एक मेक्ती आरामदायक अंतरे राखी ने उभारा हो हाथोने दीमे दीमे त्यांसोदी उठाओ जियांसोदी ए समस्तरमा न आवी जाए श्वास काटो अने दीमे दीमे जमणी बाचु नमो जम्ना हाथ ने जम्ना पगनी बराबर पाच अन मुको दावा हाथ ने जम्ना हाथ नी सिधी लिटी मा उपो करो समाने श्वास लेता लेता आ अवस्तामा दस्ति त्रि सेकंड सुदी रहो आ समतर पक्ति बचावे छे पिंडियो जांगो अने कमर नासनायू मजबूत बनावे छे अने मनकाने लवचीक बनावे छे श्वास खेता खेता दीमे दीमे मुन स्थिती मा आवो दावी बाजू माटे फरीधी करो स्लिप डिस्क, साइटी का अने पेटना ओपरेशन पछी आ आसन करवू नहीं पोतानी शारेरिक मर्यादाओ थी उपरवाट चशो नहीं बद्रासन आहू हवी बेस्वानी मुद्राव माटे सज्य थाईये बद्रन और्थ छे द्रड पग सामेनी तरफ फेलावी ने बेसो हाथ थापानी पासे राखो आथ दंडासन छे हवी पगना तळिया नजीक राखी मुको श्वासकाटो ने हाथ पोताना पगना अंगुठा पर चापी दो इडियो बनने इतली मुणादार नी नजीक लावो आँ छेली अवस्ता छे आँ अवस्तामा थोड़ी वासुदी रहो बद्राशन शरी ने द्रड करे छे अने मगदने स्ठीर राखे छे हवी पगने खेंचो अने वी श्रामनी अवस्तामा आओ एक्यूट आर्थ्राइटाईस अत्वा साइटी का होई इमने आ असन करवू नहीं वजरासन सव पेला दंडासनमा बेसी जाओ बनने पगवाईने एडी पर बेसी जाओ परस पर अड़कीने राखो बने हाथ गुटन उपर मुको माताती पग सुधी शरी टटान राखो आ असन वजरासन केवाई छे अर्द उस्तरासन सव पेला वजरासनमा बेसी जाओ गुटन बेर उबाध हाओ हाथ कमर पर एविरिते मुको के आंगलियों जमिननी तरफ होए कोणियों अने खभा समान तर राखो हवे माताने पाचानी तरफ नमावता गणानास नायों ने खेचो श्वास लेता लेता दड़ने बने एटलू नमावो श्वास कारता कारता आ अवस्थामा शरीर डीलू मुकी दो समाने श्वसन क्रिया चालू राखता आ अवस्थामा दस थी त्री सेकंड सुधी रहो आ योगाव्यास्ती पीठ अने डोकनास नायों मजबूत थाई छे कब जात अने पीठ नों दुकावों मटी जाई छे श्वास लेता लेता पाचा वजरासन मा बेसी जाओ शरीर डीलू मुकी दो उस्टरासन वजरासन मा बेसी जाओ गुटन जमिन पर टेकवी ने पूताना बन्नी पगनी जाँगो अने पंजा बेगा करी दो गुटन अने पंजा वच्चे अमूग इंचनू अंतराकी ने गुटन बेर उभाथ हे जाओ श्वास लेता लेता दीमे दीमे पाचार नी बाजू नमो दीमे दीमे जमना हाथी जमनी एडी अने डाबा हाथी डाबी एडी पकडवानो प्रयत्न करो पाचार नमती वक्ते डोक ने आजको लागे नई ए त्यान राखो उस्त रासन द्रस्टी दोशमा गणो लाब प्रद छे आपीट अने डोक ना दुखावामा राहत आपे छे आपेट अने थापानी जर्बी उतारवामा मदद रुप्थाई छे हाई बेपी रदैर रोग अने सारण गाटना दर्दियोए आ आसन करवू नहीं श्वास लेता लेता पाचा वजरासन मां बेसी जाओ शर्री ने डिलू मुखी दो शशांक खासन शशांक नो अर्थ छे शशक अथवा ससलू बन्ने गुटन दूर फिलाओ पन अंगुठावने एक मिकनो स्पश कराओ हतेलियो गुटनों नी वच्चे राखो श्वास शोडो अने दिमे दिमे पूरे पूरी लंबाई मा खेंचो आगर नमो अने हडपची जमीन उपर मुको हाथ समांतर राखो सामे जुओ आज मुद्रामा रहो अमानसिक दान अने गुस्चो गटारवामा मददरूप छे श्वास खेंचो अने उठो श्वास काटो अने वचरासन मा पाचा आवो पग पाचा विश्रामा सन मा लावो ओस्ट्रियो आर्थ्राइसिस ना दर्दियोए आ सावचे थिरी करवू छो ये उत्तान मंदुक आसन आ आसन मा शरीर उपर जोता दिड़कानी अवस्थामा होए छे वजरासन मा बेसी जाओ अंगोटा अरकालीने बन्ने घुटन बन्ने एटला वदू फेलाओ श्वास लेता लेता हाथ उपनी तरफ लई जाओ माथानी पाच्वर्ती बन्ने हाथ वाईदो हत्यरियोने विपरित खब्बाव उपर मुको पीट औने डोक एक्टम सिधी राखो आज अवस्तमा थोडिवा सुधिर हो आँ आसन पीट औने डोक न दुखाव मतारवामा मदद रुप छे आँ आसन शरीडना मध्य पटल माटे लाब प्रद छे आफेफसानी कारेक्षमता वदारे छे गुटन अने सांधानों दर्द होए इलुकोए आ आसन करवून नहीं हवे उन्डू श्वास लेता बन्ने हाथ दीमे दीमे सिता करो पाचा लावीने गुटन उपर मुको गुटन बेगाकरीने अगावनी स्थिदिमा ले आओ वकरासन वकरनों अर्थ छे वलेलूं जमणों पग नमाओ जमणा पगने डाबा गुटन पासे मुको डाबा हाथी जमणा गुटनने वींतो वालो अने हतीरी जमणा पगनी पासे दाखो श्वासकाडो शरीर अने डोग जमणी बाजू वालो अमुदरामा आराम्धिरा हो माथू पाचार फेरवो श्वास काटता काटता हाथ बार काट हो पक्खेंचो मुन्स्तिति माविने विश्राम लो आ आसन मनकानी लवचिकता वधारे छे आकबज्यात अने अपचो मतारवामा अने डायविटीज अंकुष्मा राक्वामा पर मदद रुख छे आ आसन बिजी बाचु माटे दोहराओ माथू पाचल फिर्वो श्वास काटा काटता हाथ बार काटो बन्ने पग केचो मुनस्तितिमा आवीने विश्राम लो मकरासन मकर नो अर्थ छे मगरमाच उन्दा वरीने एडिते आड़ा पड़ो के पग एक बिजाती दूर होई अने बहारनी तरफ होई बन्ने कांडा वालीलो अने जमना हातने डाबा पग उपर मुको माथू हाथो उपर मुको आराम करो आ मकरासन छे आ आसन बधी अधुमुकी मुद्राव मा विश्राम माटे करवामा आवे छे अना ति पीट ना नीचे ना भागने आराम मले छे भुजंगासन हवे अधुमुकी मुद्राव माटे तयार्थ ही जाओ भुजंगनों आर्थ छे साप के कोबरा उन्धा वरी आड़ा पड़ो, माथु बन्ने हाथो उपर राखो अने शरी ने अरान्थी रेवादो हवे पग एक मेक्ती चोड़ी दो अने कांडा खेंचो कपार जमिन पर राखो हवे हतिलियो छाती पासे राखो अने कोणियो उठाओ श्वास खेंचो अने हडपची थी डूटी ना भागसुदी चाती उपर उठाओ आँ बुजंगासन छे मानसिक तान पर अंकुष माटेनू आश्रेस्टासन छे पीठ ना दुखावा अने श्वास नी तकलीफ ना उकेलमा मदद रुख छे श्वास काटो कपा जमीन पर रेवादो अने हाथ खेंचो पग फेलाओ हतेलियों उची करो अने माथू हतेलियों पर मुकी आराम करो श्वासन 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 अर्थ छे खर माकडी उन्दावली ने आड़ा पड़ो पग एक बिजाती जोडी दो हडबची जमीन पर राको बने हाथ शरी नी पड़के एरी दे राको के हतेलियों उपर नी तरफ होई श्वास खेंचो पग जमीन थी एकला उपर उठाओ जेटला तमे गुंटर वायावगर उठावी शको हाथ अने पग एरी दे खेंचो के शरी सेलाईती जमीन थी उपर उठी जाए आस्तितिमा अराम्थी रहो आसन साइटी का अने पीठ ना नीचे ना भागना दुखावामा नहात आपे छे अथापानास नायोने आकार आपे छे अविश्वास काटो पग नीचे जमीनी तरफ लाओ हाथ फेलाओ अने जमीन पर विश्राम करो रदै रोगना दर्दियोए आमुद्रा करवी नहीं सेतु बंदासन उर्ध्वा मुखी के पेतना भहे सुईने करवावाई मुद्राओनी तरफ सेतु बंदनों अर्ध्चे पुल बनावो पग एक मेक थी मेरवी दो हाँ छरी ने पढ़खे राखो बन्ने पग गुंटर थी वालो एडियोने थापा पासे लही जाओ बन्ने एडियोने चसो चस पकड़ीलो श्वास केंचो तीमे दिमे थापा अने धर्णे पूल बनाव माटे तमारा थी थाए इतला उपर उठाओ अराम करो आज छेली मुद्राचे आँ आसन विशाद अने व्यक्रताती मुक्ती आपे छे ते पीटना नीचेना भागनास नायोने मचबूत बनावे छे अविश्वास काटो दिमे दिमे मुवस्तिति माओ अने विश्राम करो पीटना बले आडा पडो कुरुपाकरी द्यान राक्षो गर्बावस्ता पचिना त्री मासी काडा माथी पसार्तती मैलावे आ आसन करवू नही उत्तान पादासन आ आसन माँ पीट टेकवी ने पग ने अधर करवामा आवे छे इतलेज आ आसननो नाम उत्तान पाद आसन पड़ियू छे जमिन पर आरांथी पीट टेकवी ने आड़ा पड़ो पग सीधा राको अने हाथ पड़खे राको श्वास्त लेता लेता गुंटन वार्यावाकर दीमे दीमे बनने पग उपर करो अने 30 डिगरी नो एंगल बनाओ समान्या श्वसंक्रिया चालू राकता आ अवस्तामा थोड़ी वार रहो श्वास्त छोड़ता छोड़ता दीमे दीमे बनने पग नेचे लाओ जमिन पर पग मुको आ आसन नाभी गेंद्रमा इटलेक नाभी मनी चक्रमा सम्तुला लावे छे अर्द हलासन आ आसनमा शरीर खेतर खेडवा मार्टे ना हर ना अर्द आकार जेवी थाई जाए छे इटलेज एनुना अर्द हलासन पड़ियों छे पीट टेकवीने आड़ा पड़ो बनने हाथ जांगोनी परखे राखो अने हतलियो जमिन पर टेकवो गुटन वाल्यावगर दिमे दिमे पोताना बनने पग उपर उठाओ पहला पग 30 डिगरी सुधी उठाओ पची 100 डिगरी नो एंगल बनाओ हवे दिमे दिमे पगने 90 डिगरी ना एंगल सुधी लई जाओ आ अर्द हलासन नी पुन अवस्थां छे आ अवस्थामा शरील थापा थी खब्भासुधी तटारेमों जोईए दिमे दिमे बनने पग पाचा जमिन पर लावो आम करती वक्ते माथू जमिन थी उठे नई एनू ध्यान राखो बारे मानसिक तान थी पिडाता लोको माटे गणू लाव प्रद छे पन ते सावचे थी थी करवू जोईए पिट्थी नीजेना भागनों दुखाव रेतो होई एवी व्यक्ते बनने पग साथे आ आसन करवू नहीं पवन मुक्तासन बन्ने गुंटनों वाव अने जांगो छाती पासे लावू आंगलियों परस्पर भेरवीदो अने गुंटनी नीचेनी पिंडियोंने बराबर पकड़ीलो माथू अने खब्बा उठाओ अने गुंटनोंने हर पचीती अड़कवानों प्रहत्न करो अहां पवन मुक्तासन छे आ कबज्यात दूर करे छे पेट मानों गेज दूर करे छे अने पाचर नासनायों अने मनकानी तंत्रीकावने ठीक करे छे माथू पाचर लाओ श्वास छोड़ो पग खेचो आराम करो आराम करो पेट माई जाओ हर निया साइटिका अने गर्बा वस्तामा आँ अभ्यास करवो नहीं शवासन शव इटलेके मृत देहे आ आसन पूरे पुरा विश्राम माटे करवा मावे छे बन्ने हाथ आने पग फिलावी ने आरामती पीठना बढ़े आडा पडो हतिरियोने उपड़ाखो आँख बंद करीदो आखा शरीर ने जागरूत पावती विश्रामा आपो कुद्रती श्वास्ती वाकेव थाओ तेने तालबद और दिमे दिमे थवादो पुरे पुरी ताजकी अनि निस्चिंतानो अनुपव थवासोती आ अवस्थमा रहो आ असंती बदी रितनी मान्सिक्तानती मुक्त थवाई छे शरीर अने मगज बन्नेने आराम माये छे अमान्सिक्तान अनिना परिणामोंने अंकुष्मा राख्वामा मदद रूप छे अनुप वास्थमा राख्वाई राख्वाई कपाल भाथी आमगदना अग्रबागना श्वसन केंद्रोंने प्रवडुत करे छे द्याननी कोई पर्मुद्रामा बेसी जाओ आखो बंद करो अने आखा शरीर ने विश्राम आपो उन्डा श्वास खेचो शाती फुलाओ श्वास ने पेटनास नायोंने शक्तिशारी संकोचंती बहर काटो शांतरई श्वास केचो अने सक्रिय रूपे काडवानू चालू डाखो परिती उन्डो श्वास लो दिमे दिमे बार काटो अने विश्राम लो आँ कपालपाती नू एक चक्र छे आँ त्री स्वार करो दरेक चक्र ना अन्ते उन्डो श्वास लेवो जोईए अवे बिजा बे चक्र पूरा करो कपालपाती ती सामेनी वायो नर्योने स्वच्छ करो तेने कव सवंदी तकलिपोना निदानमा मदन मले छे अठंडी, राइनाइटीस, साइनोसाइटीस, अस्थमा अनिश्वास ना रोकोनी सारवारमा मदन दरुख छे गुरुपाकरी द्यान राखो, रदै संबनी तकलिपो, हाई बिपी, तम्मर चडवा, माईगरेन, स्ट्रोक, हर्निया अने गेस्ट्रीक अलसर वगेरे तकलिपो हो होए तो आकरवू नई प्रानाया नाडी शोधन के अनुलों विलों प्रानाया क्रम शहर डाबा अने जम्नार नसकुराती श्वास लेवानों छे द्याननी मुद्रामा बेसी जाओ मनको सीधो राखो माथूंचूं अने आखोने बंद राखो थूड़ा उन्डा श्वास लेई शरीर ने अरामनी अवस्थामा लाओ डाबिया थेड़ी डामा गुटर पर ग्न्यान मुद्रामा मुखो जम्नों हात नासाग्र मुद्रामा होवो जुए जम्नों अंगुठो जम्ना नसकुरा पर मुखो डाबार नसकुराती श्वास अंदर लो पचिये ने बंद करीलो जम्ना नसकुराती श्वास बार काड़ो त्यार पचिये जम्ना नसकुराती श्वास खेंचो जम्नों नसकुरू बंद करीदो अने डाबा नसकुराती श्वास काड़ो अनाडी शोधन के अनुलों विलों प्राणायामनू एक चक्र छे बिजा पांच चक्र पूरा करो अनुलों विलों प्राणायाम शरू करना नवा लोकोनू श्वास केच्वा अने काटवानों समय सरकोरेवो जोईये दिमे दिमे तेमने समयनों रेशियो एक ना प्रमान मां बेनों करो जोईये श्वास्तीमों, स्थीर अने नियंतरित नेवो जोईये हाँ प्राणायामनों हेतो उर्जाना बदाज मारगोंने शुद्ध करवानों छे ए आखा शरीने पोश रेचे आ चीतने शांत करे छे औने एकाग्रता किलवामा मददरुप्ठाई छे आ प्रान शक्ती वधारे छे मांसिक त्रान अने व्यग्रता गटारे छे आ कव सबंदी तकली फोपन दूर करे छे शीतली प्रानायाम शीतनो अर्थ छे ठंडू आ प्रानायाम साधकनो चीत शांत करे छे अने मननी व्यग्रताने दूर करे छे शीतली प्रानायाम इनना नाम प्रमाने शरीर अने मनने शांत करे छे पदमासन अथवा कोई पन आरामदायक आसनमा बेसी जाओ अंजली मुद्रा अथ्वा ग्णान मुद्रामा हाथ गूटन पर मूखो जीबने खुणे थी वाईने ट्यूबना आकार्नी करीलो ट्यूबना आकार्नी जीब थी श्वास लेता लेता शक्य बने एटलो वायू फेप सामा बरीने मोधू बंद करीदो अने बन्ने नस्कुराती दीमे दीमे श्वास काटो शीतली प्राणायां लोहीने शुद्ध खरे छे ते शरीने शीतलता आपे छे हाई बिपीवा लोको माटे खास लाब प्रद छे भूख अने तरसने शमावे छे कव अने पितना कालने थता अपचो अने बिया रोगो माटारे छे चामडी अने आखो माटे लाब प्रद छे शर्दी कव अत्वा टॉंसीलाइटीस ना दर्दियोए आ प्राणायां करवून नहीं ब्रह्मरी प्राणायां ब्रह्मर ब्रह्मराने कहे छे अँ प्राणायमं श््वास कार्टी वक्ते थ तो निकलतो द्वनी बम्रानं बुण भुण द्वनी ने मलतो आवे चे बन्ने नसकोराथी उंडो श्वास लो बम्राना बुण-बुण जेवा गेरा अने स्थे द्वनी साते नियंत्रीत रुपे श्वास छोडो आ ब्रामरी प्राणायवनू एक चक्र छे, हजु बेवार करो आ अनिद्रा माठे बउसारो उपाय छे, मानसिक तार्नो विकार दूर करवामा गणो असरकारक निवल्यों छे अवे ब्रामरी ने शनमोखी मुद्रामा करो बन्ने कान अंगुठा वडे ढाकी दो अवे तरजनी ने आखो पर मध्यमाने नस्कुरा पर अने अनामिका तेमज गनिस्ठी का अंगयों ने पोतना होट परमुको नाक खोलो बन्ने चीतरो थी श्वास लो बम्राना बुन्बुन जिवा द्वनी साथे नियंत्रीत वेगमा दिमेदिमे श्वास छोडो आँ एक आग्रता ने द्यान शरू करवा नी तैयारी माठेनू प्रानायाम छे द्यान आउ हवे द्यान माटे तैयार थाओ द्यान सतत चिंतननी एक प्रक्रिया आछे द्याननी कोई पर मुद्रामा बेशो पोताना मनकाने आराम प्रत्स्थितीमा टट्टा राखो ज्यान मुद्रामा आओ हतिल्योने जांगो पर उपरनी तरफ राखो हाथ अने खब्बा हलवाश अने आरामनी अवस्तामा हुआ जुए आखो बंद करिलो चेरो सेज उपर करी बेशी जाओ तमारे एकाग्रत वानी जरूर न थी बस पोतानी पापनोनी वच्चेना भाग पर थूडू द्यान राखो अने पोताना श्वास प्रति जागरूत थाओ द्यान मगदने शांद अने आनांद मैं राखे छे ते काग्रता याद शक्ती विचारोनी स्पष्ठता अने इच्छा शक्ती ने वधारे छे ए आखा शरीर अने मगदने योग्यारीते आरामापी इमने फरीती चेतनवंता करे छे ते हकारात्मक बावचा गवामा मदद करे छे द्यान आपणने आत्मानू बुतिनी दिशामा आगर ले जाए छे द्यानने स्थिती जार्वी राखो आपणने स्थिती ते है ज्यानने स्थिती प्रोगचा अने आत्माने आप ले खे लेगे कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दों कर दो कर सक्षी प्रोव Council कर दो कर दो कर दो कर दो अ कर दो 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 हूँ पोताने एक स्वस्त शांति प्रिय प्रसं औने स्नेही मान्वी बनावनू शंकल्प लवचू हूँ मारा दरेक करमती पोतानी चारे बाजो शांती औने स्नेनू वातावरं पूरेपुरु रच्वानू प्रहत्न करीश हुँ अहम औने अज्ञान केंदरित जीवन आस्थानू पर योगमय औने विवेक पुल्ण जीवन जीवता विश्व बंधुत्व औने एकत्र भावनी साथे आखा विश्वने पूतानामा समाहित करवानू पुल्ण पुरुशार्थ करीश हुँ वसुदैवा कुटुम्बकम औने सह अस्थित्वना सिध्धान्तना प्रती पुल्ण आस्था राकीने सवना प्रती कृतक्ने भाव थी आत्मवत्व्यवहार औने आचिरण करीश हुँ अया उपस्थीत दरेक व्यक्ती साथे एकात्म थवानू संकल्प लवचु सर्वे भवन्त सुखिनाह सर्वे संत निरामयाह सर्वे भद्राणी पश्यन्तू मा कश्चित दुख भाग भवे मा कश्चित दुख भाग भवे ओम शांती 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 क्या रएक लिए एकश भाग भवे कर दो कर दो रुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष्णुष झाल झाल